हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और स्वागत है स्वतंत्र भारत में और स्वागत है इस स्वतंत्र भारत के 77वीं वर्षगांठ में। आज हम लोग 78वां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और आज के इस पावन दिवस पर जो राष्ट्रीय त्यौहार के तरह हम लोग मनाते हैं, इस राष्ट्रीय त्यौहार को थोड़ा अनुभव करने का आज प्रयास करेंगे। कहते हैं कि अगर हम अपने चर्चा से, अपनी बातों से, अपने मन से, अपने विचार से जितना सफ़र तय करना चाहें कर सकते हैं। तो ज़्यादा लंबा सफ़र तय नहीं करना है, बस इतना कि जब हमारा देश आज़ाद हो रहा है वर्ष 1947, तो उसके इर्द गिर्द किस प्रकार की घटनाएं घटित हो रही हैं, क्या उस समय लोग महसूस कर रहे हैं आज़ादी को लेकर के, क्या अनुभव रहा होगा और कुछ विशिष्ट घटनाएं, इन पर हम एक चर्चा आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहते हैं। और इस चर्चा में दिलीप सर हमारे साथ में हैं। आप सब लोगों ने दिलीप सर से इतिहास में बहुत सारे अनुभव प्राप्त किए होंगे और उसी में एक विशिष्ट अनुभव आज की चर्चा में सर हम लोग आपस में शुरू करेंगे। आज 2024 में हम लोग बैठे हैं, 15 अगस्त में बैठे हैं और स्वतंत्रता का अनुभव तो कर ही रहे हैं, ये विशिष्ट दिन है।
निश्चित तौर पे।
लेकिन उस दिन कैसा हुआ होगा, उस दिन मतलब वो एग्जैक्टली 15 अगस्त सन 1947, उस समय अगर हम और आप होते तो कैसे आज़ादी की खुशबू को महसूस कर रहे होते? क्या अनुभव सर आपका उस पर हो सकता है अगर आप टाइमलाइन में पीछे जा सकें तो?
विरद, ये बहुत ही संवेदनशील क्वेश्चन आपने पूछ दिया है, क्योंकि इस इस स्वतंत्रता को महसूस करना ही अपने आप में गर्व की बात होती है। और जब हम लोग बात कर रहे हैं कि भाई 1947 में 1947 में जिस समय कि देश आज़ाद हो रहा था और एक उमंग की स्थिति चारों ओर दिख रही होगी, दिख रही थी, जैसा कि हम लोग देखते हैं, समझते हैं, जानते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिर दोनों ही बातें यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि जहाँ एक तरफ विभाजन की विभीषिका भी हो रही थी, 14 अगस्त को भारत का विभाजन होता है, भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग राष्ट्र बनते हैं, उसकी एक टीस भी थी भारत की जनता के बीच में।
जी हाँ। जी।
और इसके बावजूद भी 15 अगस्त की मध्यरात्रि को जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उस समय जो स्वतंत्रता दिवस के पहले मौके पर जो एक संबोधन भाषण किया, देश को उन्होंने संबोधित किया, तो उसमें उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण बातें कही, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जिस समय सारा विश्व सो रहा होगा उस समय हम सभी स्वतंत्र हो रहे होंगे और हम सभी जग रहे होंगे, एक नए स्वतंत्र भारत का स्वागत कर रहे होंगे।
जी। हाँ।
और then फिर भारत जो है एक स्वतंत्र देश के तौर पर, राष्ट्र के तौर पर हम सभी के सामने आता है और हम सभी इसमें अपनी भूमिका।
समय समय पर निभाते रहे हैं और आगे भी निभाते रहेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल।
तो जहाँ तक मुझे लगता है कि यदि मैं उस समय, मैं और आप जैसे लोग उस समय होते तो निश्चित तौर पर बहुत ही अधिक गौरवान्वित महसूस करते।
जी।
और विरत, मैं आपको इक्का दुक्का चित्र के आधार पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक जगह मैंने देखा था कि जिस समय लाल किले पर झंडोत्तोलन करने वाले थे पंडित नेहरू, तो एट that time उस समय एक एक अजीब सी उमंग की स्थिति पूरे दिल्ली की जनता में देखी जा रही थी।
जी।
दिल्ली के जो लोग थे, जो आम जनता थी, वो उनके बारे में जानकारी मिलती है कि वो कैसे भी, जिसको जो भी साधन मिल रहा था, जो पैदल जा सकता था पैदल जा रहा था, जो साइकिल से जा सकता था साइकिल से जा रहा था, कैसे भी वो जा कर करके और इस खास क्षण को जी लेना चाहता था, महसूस कर लेना चाहता था।
रोमांचित जो कर जाए लोगों को।
तो निश्चित तौर पर देखो, मुझे इनफैक्ट अभी भी मैं जब ये बातें कह रहा हूँ तो मेरे <laughs> मैं रोमांचित हो रहा हूँ कि किस समय वो पल रहा होगा और एक एक भावुक क्षण वो रहा।
रोमांच हो रहा है सर, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
और इन इनफैक्ट मैं तो यही भी कहता हूँ कि आज भी जब झंडोत्तोलन होता है 15 अगस्त के मौके पर देश के प्रधानमंत्री झंडोत्तोलन करते हैं, तो निश्चित तौर पर ये भावुक क्षण क्षण अभी भी रहता है कि भाई लगभग 200 साल की गुलामी के बाद देश को आज़ादी मिल रही थी उस समय।
जी जी।
और ऐसा नहीं था कि केवल जो स्वतंत्रता सेनानी जिनके बारे में हमें जानकारी मिलती है केवल उन्होंने ही अपना योगदान दिया था या केवल केवल और केवल उन्हीं की भूमिका थी।
जी हाँ जी।
कई सारे ऐसे अनसंग हीरोज हैं और अनसंग स्टोरीज हैं जिनके बारे में हमें शायद पता नहीं है और जिन्होंने इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाई।
बहुत सारे अनसंग हीरोज भी हैं। जी हाँ, बिल्कुल।
तो ये अपने आप में बहुत ही रोचक तथ्य है कि भारत जिस समय आज़ाद हो रहा था उस समय की भावना को, उस समय की उस समय की हवा की सुगंध को महसूस करना निश्चित तौर पर गौरवान्वित करने वाला पल रहा होगा।
बिल्कुल रहा होगा निस्संदेह सर। और मैं अभी आपने जो चर्चा करी उसमें एक बात आपने कही, बड़ा भावुक पल रहा होगा। जिस समय आप बोल रहे थे आपने भी बताया कि आप रोमांचित हो रहे हैं, मैं भी महसूस कर रहा हूँ कि बहुत ही रोमांचकारी रहा होगा निस्संदेह। आप लोगों ने जिन जो व्यूअर्स हैं शायद अगर वो भी बहुत ध्यान से सुन रहे होंगे तो उन्हें भी महसूस हो रहा होगा।
निश्चित निश्चित,
लेकिन सर इसमें जैसे आज तब का आज़ादी और आज की आज़ादी में, तब उस समय लोगों ने इस तरह से आज़ादी मनाई कि ये क्षण छूट ना जाए हाथ से, क्योंकि ये बिल्कुल पहली बार आने वाला था और पहले का पहले का स्थान कोई नहीं ले सकता है, फर्स्ट हमेशा फर्स्ट ही होता है।
सही बात।
आज जब हम उसी आज़ादी को मनाते हैं तो हमें वो चीज़ें तो नहीं मिल सकती हैं, अनुभव से भले हम प्राप्त कर लें, तो हम उसके लिए कुछ सांकेतिक चीज़ें करते हैं, जैसे राष्ट्रीय ध्वज लेकर के निकलते हैं, उसको उमंग के साथ लहराते हैं। कुछ हम जो आज़ादी की कहानियाँ हैं, आज़ादी के जो अच्छे हीरोज़ हैं, उन सबको थोड़ा सा याद करते हैं।
लेकिन जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, एक घटना है जब प्रथम स्वतंत्रता दिवस की जब घटना हो रही है, आपने ये दिल्ली के लाल किले की एक घटना बताई।
जी।
दिल्ली हमारे देश की राजधानी निश्चित तौर पर बनी, राजनीतिक राजधानी बनी, उससे पहले कलकत्ता, और एक व्यक्ति था जो उस समय कलकत्ता में मौजूद था। ठीक उसी समय जिस समय कि आप जवाहरलाल नेहरू जी की ये कहानी बता रहे हैं, ठीक उसी समय एक व्यक्ति है जो कलकत्ता में मौजूद है, वो भी स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, लेकिन वो स्वतंत्रता दिवस मनाने का जो तरीका है उनका, वो एक अलग तरीका है।
सही बात है, सही बात, सही बात। अब जी।
वो वो व्यक्ति कौन है इस पे तो हम बाद में अब शायद लोग गेस भी करने लगे होंगे कि वो व्यक्ति कौन है, लेकिन वो वो जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, देश में आज़ाद भारत के लोगों से मिलते हैं, जो लोग आज़ाद हैं, जो आज़ादी का अनुभव कर रहे हैं, और आज़ादी के अनुभव करते हुए जो शारीरिक मानसिक कष्ट हैं उस समय, क्योंकि आपने बताया कि सर चौदह अगस्त, तो चौदह अगस्त जो विभीषिका के तौर पर है, बंटवारा हो रहा है, देश आज़ाद हो रहा है, हम आज़ाद होने की खुशियां मनाएं या फिर विभाजन हो जाने का दुख मनाएं, और दोनों में संतुलन स्थापित करके हम अपने इस राष्ट्रीय पर्व से संदेश देते हुए एक चीज़ मनाएं, तो वो कलकत्ता में करने वाला जो व्यक्ति है वो गांधी हैं।
बिल्कुल। हम्म। सही बात। जी बिल्कुल।
गांधी उस समय कलकत्ता में मौजूद हैं, दंगे की सी स्थिति है, लोगों को शायद मतलब मैं अनुभव कर पा रहा हूं, तो क्या वहां पे मौजूद जो लोग होंगे उनको आज़ादी के कुछ मायने भी समझ में आ रहे होंगे? क्योंकि गांधी हैं तो वहां पर जाकर के उनको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो पलंग पे पड़ा हुआ है, जो अस्पताल में पड़ा हुआ है, जिसका घर छूट गया है, वो क्या कर रहा होगा उस समय?
सही बात है। सही बात है। अ, इसमें बिल्कुल ठीक बात आपने विरत कही और अ, उस समय की जो स्थिति रही होगी वो वो जो एक एक तो खुशी का क्षण है ही कि हाँ भाई हम आज़ाद हो रहे हैं और हम एक नए भारत को देख रहे हैं। लेकिन मैं तो यहाँ तक कहूँगा विरत कि 14 अगस्त को जिस तरीके से एक विभाजन की तिथि हुई, इनफैक्ट उसके पहले से अगस्त 1946 में 16 अगस्त 1946 अ, आपको ध्यान होगा कि सांप्रदायिक दंगा जिस तरीके से एक उफान के तौर पर दिखता है, 16 अगस्त, हाँ, सीधी कार्रवाई दिवस की स्थिति वहाँ पर मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा एकदम डिक्लेयर कर दी जाती है।
जी। सीधी कार्यवाही दिवस के तौर पर जिसको हम लोग जानते हैं। हम्म हम्म हम्म।
डायरेक्ट एक्शन का मतलब ही था कि भाई हम अब एकदम खुला छूट हमें, खुली छूट हमें मिली हुई है।
एकदम बिल्कुल। जी हाँ, जी हाँ।
तो उसके बाद से लगातार जो स्थितियाँ थी वो बद से बदतर जैसी होने लगी थी और ये केवल भारत के किसी खास हिस्से में ही नहीं, लगभग लगभग भारत के हर हिस्से में ऐसी स्थिति देखी जा रही थी, चाहे वो पूर्वी भारत हो, चाहे वो पश्चिमोत्तर भारत हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे कोई भी और क्षेत्र हो।
जी हाँ, जी हाँ। पश्चिम भारत।
ये ये जो एक माहौल था, ये माहौल उफनने लगा था और इसमें एक आम भारतीय को पीड़ा महसूस हो रही थी, वह पीड़ित हो रहा था, उसे उसे हिंसा का शिकार होना पड़ रहा था। तो ऐसे में निश्चित तौर पर जो उनके जख्म पर मरहम लगाने का काम किया है एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण महापुरुष ने, उनका नाम निश्चित तौर पर महात्मा गांधी है।
हम्म।
महात्मा गांधी ने जैसा कि भी आपने बताया भी कि वो एट that time जिस समय भारत आज़ाद हो रहा था या फिर भारत की आज़ादी के पहले भी जबकि सांप्रदायिक दंगे देश के अलग अलग हिस्सों में शुरू हो चुके थे, तो उस समय महात्मा गांधी ने अपने स्तर पर एफर्ट लगाया और उन्होंने कोशिश की कि किसी भी तरीके से सांप्रदायिक दंगे के माहौल को शांत किया जाए। हालांकि मैं विरद यहाँ पर ये भी आपको इंडिकेट करना चाहूँगा, आपके माध्यम से दर्शकों को भी बताना चाहूँगा कि महात्मा गांधी के मन में कहीं ना कहीं ये बातें भी चल रही थीं कि जिस तरीके से सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, जो जो भारतीय हैं, जो भी हिंदू हों या फिर मुसलमान हैं, वो सभी एक न एक दिन अपनी स्थिति को समझेंगे और हो सकता है उनको मन में ये भी बात कहीं ना कहीं आ रही थी कि पाकिस्तान जो बन रहा है, बना है, ये पाकिस्तान ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेगा और हम सब फिर से संभवतः एक हो जाएंगे।
एक हो जाएंगे।
उन्होंने ऐसी भी कल्पना की थी, यानी कि कहीं ना कहीं उनके मन में भारत की जनता के प्रति ये विश्वास था कि हम सभी फिर से एक हो जाएंगे। बेशक इस समय की परिस्थिति हमारे अनुकूल नहीं है, लेकिन आगे आने वाला जो समय है शायद हम एक साथ मिलकर के उसको स्वतंत्रता के तौर पर अपनाएंगे, मनाएंगे।
हाँ सर, ये मतलब परिवार जैसी दशा है, भारत तो परिवार ही है और छुटपुट मनमुटाव होते रहते हैं, कभी कोई जिद करता है तो ऐसा लगता था उस समय कि शायद ये एक प्रकार की जिद है जो उस समय पूरा कर दी जाए तो बाद में चीज़ें सुधर जाएंगी।
संभव, बिल्कुल बिल्कुल
तो ये उस परिदृश्य में तो है। अच्छा, इसी से एक चीज़ और भी है, अब ये तो हम भारतीय लोग सोच रहे थे, पाश्चात्य दुनिया का भी एक अपना अलग ही प्रभाव रहा है भारत के ऊपर। ये वही ब्रिटिश लोग हैं जो अपने देश में मानवता के बहुत सारे मतलब राइट्स के ऊपर बात करते हैं उस समय जब वो भारत के ऊपर औपनिवेशिक शासन कर रहे हैं।
सही बात,
कितनी दोधारी मानसिकता है ये कि एक व्यक्ति अपने देश में मानवता की बात करता है, स्वतंत्रता की बात करता है, राइट टू स्पीक की बात करता है, भले ही राजतंत्र है लेकिन गणतांत्रिक तरीके से चीज़ों को चलाने की बात करता है, और वहीं से आने वाले कुछ शासक हैं भारत में और वो भारत को गुलामी जैसी चीज़ों को देते हैं, लोगों की आज़ादी छीनते हैं। और आज़ादी में आज़ादी क्या है बेसिकली, मतलब हमें बोलने दिया जाए, हमें अपने मन की बात कहने दी जाए, हमें अपने मन से काम करने दिया जाए, कोई वस्तु है नहीं उसकी कोई सीम,
सही बात है, बिल्कुल सही बात है। हाँ, आज़ादी कोई वस्तु तो है नहीं कि भाई, हाँ, इसको यह एक भावना है, एक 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 एब्स्ट्रैक्ट चीज़ है।
बिल्कुल।
हाँ, सही बात,
तो उसमें मतलब कोई ऐसी, मतलब निसंदेह कोई वस्तु तो है नहीं कि जो हमसे छीन ली जाएगी, लेकिन उन्होंने उस एब्स्ट्रैक्ट चीज़ को भी छीन लिया हमसे। मतलब कितने आश्चर्य की बात है ये। और ऐसे लोगों ने छीना जो उसकी पैरवी करते हैं अपने देश में।
तो जब आज़ाद हो रहा है तो मैंने कुछ जगहों पर इस चीज़ को भी महसूस किया, सुना जाना, पश्चिमी देशों का ये भी कहना हुआ कितने दिन भारत गणतंत्र रहेगा, कितने दिन भारत स्वतंत्र रहेगा।
हम्म, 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 हम्म।
और देखिए कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं है हमारी, हम आज भी हैं, तब भी थे और आगे भी रहेंगे।
सही बात, बिल्कुल।
आ, ये तो आ, कुछ हमने पहले चरण में आज़ादी जब हमको मिली उसमें खुशियों की भी बात कर ली, और उसी दौरान मिलने वाला जो भीषण दुख, भीषण विभाजन का दुख, वो भी हमने महसूस किया। लेकिन हम अगर इस पर थोड़ी सी चर्चा करें सर कि आ, आ, किस तरीके से ये power of transfer of power जो है, जो ब्रिटिशर्स के पास है, सत्ता हस्तांतरण जब उनको करना है, लॉर्ड माउंटबेटन को भारत आना है, तो अगर उसके कुछ हम कालक्रम को कुछ याद करें, कुछ चीज़ों को समझने का प्रयास करें, तो हमको याद आता है, हम लोग पढ़ते भी हैं, पढ़ाते भी हैं और बताते हैं कि हम तकरीबन जून 1948 में आज़ाद होने वाले थे,
Transfer transfer of power, बिल्कुल। हाँ, जून 1948 का एक टाइमलाइन दिया गया था।
दिया गया था। अब जून 1948 में आज़ाद होने वाला भारत, और वो देश आज़ाद कर रहा है जून 1948 को, जिसने तकरीबन 200 वर्षों तक इतना लंबा शासन किया, और जब वो छोड़ भी रहा है तो भारी मन से छोड़ रहा है, मतलब खुशी से नहीं छोड़ रहा है। आप आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि ठीक है कुछ परिस्थितियां ऐसी बनी, आपसे ही जानना चाहेंगे वो परिस्थितियां कैसी बनी, लेकिन एक साल पहले आज़ाद कर दिया देश को,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या उसकी भी कुछ चर्चा है, क्या उस, उसके भी कुछ कॉन्टेक्स्ट हैं?
हाँ बिल्कुल, विरत, सही बात आपने कही, बिल्कुल सही बात है ये कि जैसा कि उस समय 1945 में 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति हो रही होती है।
जी हाँ, जी
6 अगस्त और 8 अगस्त को या 9 अगस्त को जो हिरोशिमा और नागासाकी पर जो परमाणु बम गिराया जाता है अमेरिका के द्वारा जापान में, तो एक बहुत अव्यवस्था जैसी स्थिति वैश्विक स्तर पर उस समय देखी जा रही थी।
नौ नौ अगस्त को जी। जी। हम्म हम्म।
और उस समय ये जो द्वितीय विश्व युद्ध है अब वो समाप्ति के कगार पर है, समाप्त हो चुका है। यहाँ तक कि जापान को समर्पण कर देना पड़ा है, सरेंडर कर देना पड़ा है। और ब्रिटेन जैसे देश, फ्रांस जैसे देश, अब जहाँ भी उनके उपनिवेश थे उन उपनिवेशों को अब वो छोड़ने की स्थिति में आ रहे थे। जाहिर सी बात है कि लंबे समय तक ये युद्ध चला था, नाइन नाइनटीन थर्टी नाइन से उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस तक लगभग छः साल तक जो ये युद्ध चला उसमें बहुत बड़ी संख्या में लोग हताहत हुए, मारे गए, बहुत बड़ी मात्रा में खर्च हुआ।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो जाहिर सी बात है उसका जो एक दारोमदार था वो इन उपनिवेशिक सत्ता के पास में था, जिसमें फ्रांस, ब्रिटेन जैसे देश तो शामिल थे ही थे।
जी हाँ, बिल्कुल।
तो ब्रिटेन के पास में अब वो स्थिति नहीं बन पा रही थी कि अब हम ज़्यादा दिनों तक इसको सस्टेन कर सकें। सेकेंडली एक बात और भी समझ में आती है, जिस तरीके की उस समय की जो स्रोत हैं वो बताते हैं कि जिस समय 20 फरवरी 1947 को तत्कालीन प्रधानमंत्री जो थे ब्रिटेन के क्लीमेंट एटली साहब, उन्होंने ये एक टाइमलाइन दिया कि भाई हम जून 1948 तक कोशिश कर रहे हैं कि भारत हम छोड़ दें, भारत को हम एक स्वतंत्र देश के तौर पर आ, मान लेंगे और then फिर भारत अपने हिसाब से जो भी सरकार होगा वो चलाएगी।
क्लीमेंट एटली जी। जी।
तो ध्यान रखिएगा कि मैं बात कर रहा हूँ 20 फरवरी 1947 की, यानी कि इसके पहले भारत में एक अंतरिम सरकार का गठन हो चुका था, है ना।
पैंतालीस। जी हाँ। जी हाँ।
और अंतरिम सरकार के जो सर्वे सर्वा हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू थे उस समय। और उसके बाद जो क्लेमेंट एटली ने अपनी बातें कही कि हम ये कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपको कोट करना चाहूँगा विरत, कि उस समय जो सी राजगोपालाचारी साहब थे उन्होंने एक बात कही कि जिस हिसाब से ये टाइमलाइन दी जा रही है जून 1948 तक, तो यदि ऐसा होता है तो शायद ब्रिटेन के पास में वह व्यक्ति नहीं होगा, वह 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 सरकार नहीं होगी जिसको वो ट्रांसफ़र करे पावर।
जी। हाँ। अच्छा।
कहने का मतलब कि अंतरिम सरकार तो चल रही थी, लेकिन इसी के साथ में पैरेलली जो हिंदू मुस्लिम या फिर कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में जो तनाव था वो और अधिक उभर चुका था।
जी हाँ, जी हाँ। जी हाँ, जी हाँ।
और कहीं ना कहीं सी राजगोपालाचारी साहब का यह संकेत था कि यदि जून 1948 का आप टारगेट दे रहे हैं तो शायद हो सकता है कि जो ये तनाव है, ये तनाव इतना अधिक उभर जाए कि आप किसको सत्ता देंगे, किसी को तो आप ट्रांसफ़र करेंगे ना।
वो इतने दूर तक देख पा रहे थे, बिल्कुल सही बात है।
तो ट्रांसफ़र करने वाला कोई ऐसा व्यक्ति, कोई ऐसी संस्था ही आपके पास में नहीं रहेगी, आपके सामने में नहीं रहेगी, तो फिर देरी और ज़्यादा हो सकती है। और इन बिटवीन जो है माउंटबेटन, जो लॉर्ड माउंटबेटन है, भारत के अंतिम वायसराय के तौर पर वो आते हैं, और देन उन्होंने इस अवधि को घटा करके 1947 में अगस्त 1947 का किया।
हम्म। जी।
और यहाँ पर फिर मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि 15 अगस्त का दिन तय किया गया कि 15 अगस्त को हम भारत को आज़ादी के तौर पर दे देंगे।
आज़ादी देंगे।
और इसके पहले कुछ संवैधानिक प्रावधान वगैरह थे, उन संवैधानिक प्रावधानों को की जो औपचारिकताएं थी वो पूरी गई।
हाँ, हाँ।
आई थिंक आप उसके बारे में कुछ और बताना चाहें तो और बच्चे इसको समझेंगे, जानेंगे।
आ, आ, देखिए सर, आज़ादी को लेकर के हम 15 अगस्त का दिन तो याद रखते हैं, लेकिन जब हम आज़ादी की बात करते हैं तो एक दिन हमें और याद रखना चाहिए, और वो है 26 जनवरी का।
बिल्कुल बिल्कुल
हमने आज़ादी 15 अगस्त से पहले भी मनाई है और वो 26 जनवरी को हर साल मनाता, उस साल भी मनाई जा रही है, उस साल भी 26 जनवरी को आज़ादी मनाई जा रही है, स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है।
सही बात, सही बात, सही बात।
तो ये एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, बहुत आ, किसी भी व्यक्ति के मन में ये प्रश्न आएगा कि जब हम पीछे से 26 जनवरी को सांकेतिक रूप से या फिर जैसे भी, मतलब हम अपने स्व, क्यों स्वतंत्रता का मतलब वही है कि हम मना रहे हैं तो हम स्वतंत्र हैं।
हाँ भाई, हाँ, 26 जनवरी 1930 से हम लोगों ने शुरू कर दिया था कि भाई हमने भारत को स्वतंत्र मान लिया था उस समय से।
हाँ बिल्कुल, और हम स्वतंत्रता दिवस मनाते चले आ रहे थे।
हाँ
और उसका भी मोटो यही है कि सर ये ब्रिटिशर्स कौन होते हैं हमें आज़ाद करने वाले? हम आज़ाद आज़ाद व्यक्ति अपने मन से है, विचार से है।
ऑब्वियसली।
जहां मन और विचार आपके गुलाम हैं, मतलब किसी और चीज़ के गुलाम है, फिर वहाँ स्वतंत्रता का कोई मूल्य है नहीं।
सही बात।
तो बेसिक मूल्य तो विचार में स्वतंत्रता से, स्वतंत्रता से है, तो वहाँ से तो हम लोग मना रहे हैं। लेकिन फिर वही बात आती है कि वास्तविक रूप में तो हम पंद्रह अगस्त को ही आज़ादी मना रहे हैं। तो दो अलग अलग आज़ादी के जो दिवस हैं उसमें से 26 जनवरी को आज़ादी का दिवस छोड़ करके 15 अगस्त को आज़ादी मनाना, कागज़ों पर हमको हमको चौदह पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि जो है, आपने जैसा अभी बताया कि प्रधानमंत्री जो जवाहरलाल नेहरू जी थे उस समय तत्कालीन, तो उन्होंने रात बारह बजे उसके भाषण किया और लोगों को आज़ादी का संदेश दिया। लेकिन मुद्दा वही है कि पंद्रह अगस्त को ही क्यों दिया, पंद्रह अगस्त ही इसके लिए क्यों जाना जाए?
हम्म। सही बात, सही बात।
तो इसके भी तार सर कहीं ना कहीं लॉर्ड माउंटबेटन से ही जुड़ते हैं।
हाँ बिल्कुल।
और जैसे आपने कहानी की शुरुआत करी थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब जापान के ऊपर हिरोशिमा और नागासाकी में बम ब्लास्ट कर दिया गया, वो भी उसके लिए विभीषिका जैसा ही है अमेरिका की तरफ से। आज दुनिया में सब लोग इस बात से भयभीत रहते हैं कि परमाणु हथियार रखने वाले देशों की संख्या विश्व में बढ़ रही है और कोई भी अग्रेसिवनेस में ऐसा कदम ना उठा दे कभी, तो दुनिया का क्या हाल होगा जो जापान का हुआ था उसको लोग महसूस करेंगे। तो उसी चीज़ में यह है कि जापान उसके बाद सरेंडर करता है। और पर्सनली लॉर्ड माउंटबेटन इसको बहुत लकी डे मानते हैं।
<laughs> सही बात है, बिल्कुल।
वो लकी डे जिस दिन जापान ने सरेंडर कर दिया कि ठीक है हमारी तरफ से बंद है युद्ध, तो ब्रिटेन के एक व्यक्ति जो हमारे देश में उस समय वायसराय हैं और उनका जो लकी डे है उस पर सहमति बनी है, चर्चा हुई है देश में, आ, लोगों ने कहा कि ठीक है पंद्रह अगस्त को ही मानते हैं हम लोग आज़ादी।
हम्म।
तो ये पंद्रह अगस्त सर्टेनिटी की पंद्रह अगस्त को ही हम क्यों मना रहे हैं, तो उसके पीछे का ये एक ताल्लुक है। आप लोगों को इसमें कितना प्रभाव दिखता है कितना प्रभाव नहीं दिखता है, ये हमारे व्यूअर्स के ऊपर हम छोड़ देते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें रहती हैं, क्योंकि एक दिन तो तय करना ही था। अगस्त हम हम भाई जून 1948 से अगस्त उन्नीस तक आ गए थे, तो एक सर्टेन डे तो हमें तय करना ही था, इसमें कोई दो राय नहीं है, तो हमने वो भी तय कर लिया था।
अगस्त, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा सर, एक चीज़ आज़ादी को लेकर के और है, पंद्रह अगस्त को हम आज़ाद हुए, छब्बीस जनवरी को हमने गणतंत्र मनाया, और ये छब्बीस जनवरी वही छब्बीस जनवरी जिस पे हम पहले स्वतंत्रता दिवस मनाते रहे। लेकिन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 26 जनवरी 1950 तक ये जो स्थिति है भारत की, क्या ये इसी तरीके के स्वतंत्र भारत की स्थिति है या उस समय भारत किसी और स्टेट को रिप्रेजेंट करता था? अगर इस पे आपसे जानना चाहें कुछ विचार, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन भी बन रहा है उस समय।
हाँ, इसमें हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी,
संविधान सभा की स्थापना हो चुकी थी, है ना।
स्थापना हो चुकी है,
तो निश्चित तौर पर इस समय से जब हम 15 अगस्त 1947 से लेकर के 26 जनवरी 1950 के बीच का जो काल है, इस समय भारत एक डोमिनियन स्टेटस के तौर पर जाना जा रहा है और then हाँ, अधिराज्य हम लोग इसे कह रहे हैं।
अधिराज्य कह रहे हैं हम इसे। जी,
और then after जो 1950 में जब भारत अपना संविधान अंगीकृत कर लेता है, उस समय तक तो अंगीकृत कर ही चुका था, उन्नीस सौ उनचास में ही 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करता है, लागू हो जाता है 1950।
उनचास, जी हाँ, उन्नीस सौ पचास,
जैसे ही संविधान को लागू कर दिया गया तो निश्चित तौर पर भारत एक ऐसे देश के तौर पर जाना गया कि भाई अब हमारा अपना संविधान है, हमारा अपना कानून है, हम संप्रभु देश हैं।
जी हाँ,
और इस संप्रभुता के आधार पर भारत की आज़ादी अब एकदम तय हो गई कि भाई भारत एक स्वतंत्र देश के तौर पर जाना जाएगा, माना जाएगा। इसमें कतई किसी भी स्तर पर किसी भी देश को कोई संदेह नहीं रखना चाहिए।
किसी भी हम अपनी सारी पॉलिसी के लिए स्वतंत्र आपसे रहेंगे। तो ये मतलब वैसा ही है कुछ, क्योंकि जैसे आपने बताया कि अंतरिम सरकार बनी थी, जो प्रधानमंत्री जी हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो सर्वे सर्वा ज़रूर हैं, लेकिन अगर आप देखेंगे तो वायसराय का पद है उस समय, गवर्नर जनरल के रूप में है निस्संदेह। जैसे वही पावर है जो आगे चल करके हमारे प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति में समाहित होती है। आज भी देश का सर्वे सर्वा के रूप में हम लोग प्रधानमंत्री को मानते हैं, लेकिन प्रथम व्यक्ति जो है वो तो आज भी राष्ट्रपति ही है, प्रथम नागरिक वही है, प्रथम व्यक्ति वही है।
प्रथम नागरिक, हाँ, प्रथम नागरिक तो राष्ट्रपति ही है।
और उस समय वो चीज़ जो थी सिमिलर समानांतर रूप में अगर हम देखें तो वो वायसराय के पास हुआ करती थी। तो वायसराय ख़त्म हो गया है 26 जनवरी 1950 के बाद से। तो ये हम लोग को आज़ादी का यहाँ पर एक परिप्रेक्ष्य मिलता है। एक और चीज़ पे हम लोग चर्चा कर लेते हैं जाते जाते, क्या वास्तविक मायने हो सकते हैं वर्तमान परिप्रेक्ष्य में? और हमारे चैनल के माध्यम से बहुत सारे स्टूडेंट हैं, UPSC के प्रिपरेशन करते हैं, कल को देश इनके ज़िम्मे होगा, ये प्रशासनिक अधिकारी बनेंगे, इनके निर्देशन में देश आगे बढ़ेगा, इनका निर्देशन महत्वपूर्ण होगा, इनका सहयोग महत्वपूर्ण होगा, इनके विचार महत्वपूर्ण होंगे। तो क्या क्या विचार होना चाहिए आज की दृष्टि से आगे के भारत के लिए, आज की स्वतंत्रता की नीड क्या हो सकती है
हाँ, ये सही बात है कि
और क्या संदेश दे सकते दे सकते हैं हम लोग इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से बच्चों को?
बिल्कुल बिल्कुल। अ, मैं विरद इसमें थोड़ा सा हल्का सा मैं पीछे जाना चाहूँगा कि जब भारत आज़ाद हुआ, भाई ठीक है, फिफ्टींथ अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत एक स्वतंत्र देश के तौर पर जाना गया, 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ, ये सारी गतिविधियाँ हुई। यहाँ पर ये सबसे बड़ी बात ये है कि सब कुछ हो रहा है, सब कुछ चल रहा है, देश कोई वस्तु नहीं है, जैसे कि हाँ, आज़ादी कोई वस्तु नहीं है, देश भी कोई अपने आप में वस्तु नहीं है।
देश भी कोई बात
देश का मतलब है आम जनता से ही देश का निर्माण होता है। भारत के पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी, मध्य किसी भी कोने की बात करें तो जहाँ भी आम जनता है, आम जनता के माध्यम से ही हम भारत के तौर पर जाने जाते हैं।
हम्म।
तो और इसी और इस जनता को भारतीय कहा जाता है। तो जब आज़ादी मिली तो आज़ादी मिलने के कुछ समय के बाद ऐसा ये भी लगने लगा, फील होने लगा था, और इनफैक्ट कभी-कभी आज भी महसूस होता है किसी-किसी स्तर पर लोगों के द्वारा जो टिप्पणियाँ की जाती हैं, उससे ऐसा लगने लगता है कि कहीं आज़ादी के प्रति मोह भंग तो नहीं हो रहा।
जी। हम्म।
और यदि ऐसा फील होने लगे, ऐसा महसूस होने लगे किसी भी व्यक्ति को, तो समझिए कि आज़ादी शायद अपना जो उसका उसका जो ऑब्जेक्टिव है, आज़ादी का जो अपना मकसद है, वह अभी तक उतना पूरा नहीं हो सका है।
जी हाँ, जी हाँ। हम्म।
इसमें अभी और अधिक बेहतरी करने की ज़रूरत है, इसको और अधिक अच्छे से समझने की ज़रूरत है, आज़ादी के मायनों को अच्छे से आत्मसात करने की ज़रूरत है।
करने की ज़रूरत
मैं आपको एक महत्वपूर्ण जन कवि हुए नागार्जुन, तो नागार्जुन ने अपनी एक छोटी सी पंक्ति इसको लेकर के कही थी, जिसमें आज़ादी के प्रति मोह भंग जैसी कुछ स्थितियाँ देखी जा रही थी, उन्होंने ऐसी बात तक कह दी कि कागज़ की आज़ादी मिलती है, ले लो दो दो आने में।
जी हाँ। हम्म।
तो ये कितनी बड़ी बात है, और वो एक मूर्धन्य जन कवि के द्वारा ये बातें कही जा रही हैं। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि क्या हम आज़ादी केवल पन्नों पर ही माने, क्या जैसा कि कुछ देर पहले आपने भी संकेत किया कि या फिर आज़ादी को हम जी रहे हैं या फिर हम इसको महसूस कर रहे हैं, हर स्तर पर महसूस कर रहे हैं।
जी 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 जी। आत्मसात कर रहे हैं उसमें।
हम किसी भी स्तर पर हैं, कहीं पर भी हम हैं, हम किसी परिवार में हैं, किसी संस्थान में काम कर रहे हैं, सरकारी संस्थान में, गैर सरकारी संस्थान में, निजी संस्थान में हम काम कर रहे हैं, किसी भी व्यवसाय में हैं, कारोबार में हैं, हम पढ़ रहे हैं या फिर हम किसी नौकरी में हैं, कहीं भी हम किसी भी स्थिति में हैं, तो हम क्या उस आज़ादी को समझ पा रहे हैं?
हम्म। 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 हम्म।
क्या घर में जो एक गृहिणी, एक महिला अपना पूरा जीवन समर्पित कर रही है अपने परिवार के लिए, क्या वो अपनी आज़ादी महसूस कर रही है?
हम्म हम्म
क्या एक सामान्य जो व्यक्ति है जो रिक्शा चला रहा है, क्या वो अपनी आज़ादी महसूस कर पा रहा है? ये बहुत इम्पोर्टेंट है समझना और जानना। और जब तक इस हिसाब से आज़ादी को महसूस न किया जाए, तब तक ये कहना बेमानी होगा कि हम सभी हर स्तर पर आज़ाद हैं।
हाँ।
तो जिस तरह जो अभी आपने कहा भी कि जो हमारे एस्पायरेंट्स हैं, जो कल को देश के कर्णधार के तौर पर देश की ज़िम्मेदारी जिनके कंधों पर होगी, जो देश को संभालेंगे, देश का नेतृत्व संभालेंगे, देश के भविष्य के लिए नीति तय करेंगे, नीति निर्माता बनेंगे, नीति निर्देशक बनेंगे, उनको मैं अपने स्तर पर यही सुझाव दूंगा कि आप अपने अधिकार सुख के बोध को त्याग दीजिएगा।
जी। जी।
अधिकार सुख, मैं यहाँ पर एक छोटे से
बिल्कुल, मैं मैं सुनना ही चाह रहा था सर आपके मुंह से ये बात, समझ गया जी।
एक एक नाटक है, हिंदी साहित्य में जो भी एस्पायरेंट्स हिंदी साहित्य पढ़ते होंगे उनको शायद पता होगा। स्कंदगुप्त एक नाटक है जयशंकर प्रसाद जी का, और मुझे उस नाटक की पहली पंक्ति बहुत ही मुझे अच्छी लगती है। हमेशा उसे मैं अपने साथ में रखने की कोशिश करता हूँ कि अधिकार सुख बहुत मादक होता है, लेकिन वो सारहीन होता है।
हाँ, अधिकार सुख बहुत, मैं फिर से दोबारा कोट कर देता हूँ, अधिकार सुख बहुत मादक होता है लेकिन सारहीन होता है।
यदि आप आज़ाद हैं, हाँ हाँ, बिल्कुल सारहीन होता है। हाँ, कहने का मतलब ये कि भाई किसी को यदि अधिकार का सुख मिलता है ना, यदि आपको अधिकार मिला हुआ है कि हाँ आप किसी को आ, कुछ भी बोल सकते हैं और वो आपकी बात को मानने के लिए बाध्य है, तो फिर वो थोड़ा अच्छा लगता है, फील होता है कि देखो मैंने ये बातें कही।
हम्म। और इन्हें ये वो अधिकार मिलेगा।
<laughs> हाँ, और इन्हें जो एस्पायरेंट्स हैं इन्हें वो अधिकार मिलेगा कि भाई आप नीति निर्माता में बनने वाले हैं, आप कैबिनेट में कैबिनेट मिनिस्टर्स को नीति निर्माण में सहयोग करने वाले हैं, आप प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में काम करने वाले हैं, आप फॉरेन मिनिस्ट्री में काम करने वाले हैं, आप गृह मंत्रालय में काम करने वाले हैं, या फिर आप जिला के स्तर पर भी काम करने वाले हैं, और आप पुलिस प्रशासन और अन्य जो भी प्रशासनिक गतिविधियां उसमें भी आपकी भूमिका रहेगी, बहुत बड़ी भूमिका रहेगी।
मिलेगा मिलेगा। हाँ। सहयोग करेंगे, हाँ।
तो ऐसा ना हो कि आप अधिकार सुख में डूब जाएं और आप अपने कर्तव्य से विमुख हो जाएं। आपको अपने कर्तव्य का ध्यान हमेशा रखना चाहिए, और जब आप अपने कर्तव्य का ध्यान रखेंगे तो निश्चित मानिए कि आप न केवल खुद को भी आज़ाद फील कर पाएंगे, बल्कि आप जो आम जनता है जिनके लिए आप जा रहे हैं, सिविल सेवक बन रहे हैं, लोक सेवक बन रहे हैं, निश्चित तौर पर आप उनको भी आज़ादी महसूस कराने में अपनी भूमिका निभाएंगे, ये मेरा अपना विश्वास है।
जी।
तो ये चीज़ें हैं।
तो देखिए, जयशंकर प्रसाद जी के जो शब्द हैं उनको पिरोते हुए, उनको मोतियों की तरह निकाल करके सर ने आपके सामने, इससे बेहद, इससे बड़ा और इससे बेहद शानदार संदेश नहीं हो सकता है संभवतः आप के लिए, यदि अगर आप आगे राष्ट्र निर्माता बन रहे हैं। तो इस स्वतंत्रता दिवस पर हम लोगों को यही चर्चा करनी थी, ये चर्चा हमने करी, आप लोगों ने सुना, दिलीप सर की बातें भी सुनी, उसके माध्यम से आपने सारी चीज़ें महसूस करी होंगी, क्योंकि ये चर्चा जो होती है इसे महसूस किया जाता है, इसे जिया जाता है। इतिहास वही अच्छी तरीके से समझ पाता है जो इतिहास को अच्छी तरीके से जीता है। आज वही इतिहास का दिन है जिसे आप वहाँ से जीने का प्रयास कीजिए जहाँ से इसके संघर्ष शुरू हुए हैं। तो ये आसान नहीं है, कीमतें चुकाई गई हैं इसकी, आप इसे संजो करके रखें इन कीमतों को। और इस तरीके की चर्चा आगे भी हम लोग करेंगे, आज़ादी के अन्य भी उत्सव हम लोग मनाएंगे। फिलहाल अलविदा करते हैं आज के इस सेशन में। आपका सर बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि इस कार्यक्रम से जुड़े रहे।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।